हेलो एवरीवन, मैं sachin vishwakarma। आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए fundamental of entomology के कुछ इंपॉर्टेंट objective questions लेकर आया हूं, जो कि आपकी परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। तो आप लोग इसे ध्यान से पढ़िएगा और अगर इसका पीडीएफ पाना चाहते हैं तो टेलीग्राम पर इसका आपको पीडीएफ मिल जाएगा। टेलीग्राम चैनल की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। जो लोग चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। पहला क्वेश्चन है, असममितीय मुखांग किसमें पाया जाता है? असममितीय मुखांग एसिमेट्रिकल माउथ पार्ट किसमें पाया जाता है? तो ये पाया जाता है ग्रासहॉपर में, टिड्डा में। ऑप्शन डी इसका करेक्ट होगा। तो आप लोगों को ये वीडियो जो है क्लियर नहीं दिख रहा होगा, थोड़ा पीडीएफ की क्वालिटी कम है, तो यूट्यूब से जाकर वीडियो की क्वालिटी बढ़ा लीजिएगा, क्लियर दिखने लगेगा। अगला क्वेश्चन है, किस एक किस एक में यानी कौन सा ऐसा कीट है जिसमें काटने एवं चबाने वाले मुखांग पाए जाते हैं, बाइटिंग और च्यूइंग टाइप माउथ पार्ट पाए जाते हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा दीमक में। दीमक में काटने एवं चबाने वाले मुखांग पाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, स्टाइप्स किसका भाग है? तो स्टाइप्स जो है ये मैक्सिला का एक भाग होता है। स्टाइप्स मैक्सिला का एक भाग होता है। अगला क्वेश्चन है, टार्सस किससे संबंधित है? तो टार्सस जो है पैर का एक भाग होता है, ये पैर से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है कि शिकार पकड़ने वाली टांगें किसमें पाई जाती हैं? शिकार पकड़ने वाली टांगें किसमें पाई जाती हैं? तो मैंटिड्स में पाई जाती हैं। ऑप्शन बी इसका करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है, घरेलू मक्खी में चिपकने वाला पैर है। तो घरेलू मक्खी में चिपकने वाला पैर होता है हिंड लेग, पश्चपाद, जो पीछे का पैर होता है। अगला क्वेश्चन है, टेगमिना पंख पाया जाता है। जो टेगमिना टेगमिना पंख होता है वो किसमें पाया जाता है? तो ये टिड्डे में पाया जाता है। इस टिड्डे में टेगमिना टाइप का पंख पाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, ड्रैगन फ्लाई में किस प्रकार का पंख पाया जाता है? तो ड्रैगन फ्लाई में मेम्ब्रेनस झिल्लीदार पंख पाया जाता है, आप लोगों ने देखा होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा मुख्य सिरा है? तो कोस्टा, रेडियस और क्यूबिटस, ये तीनों मुख्य सिराएं हैं, तो ऑप्शन इसका डी करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है, एम्प्लेक्सीफॉर्म पंख संयोजी उपकरण किसमें पाया जाता है? तो ये पाया जाता है बटरफ्लाई में, तितली में। इसके पहले मैंने entomology पर कई वीडियो अपलोड किए हुए हैं चैनल पर, तो अगर अभी तक आपने उसको नहीं देखा है तो चैनल पर जाकर उसे जरूर देखिएगा। अगला क्वेश्चन है, टिड्डे के किस उदरीय खंड पर नर जनन अंग पाया जाता है? तो नौवें खंड पर, नौवें एब्डोमिनल सेगमेंट पर ग्रासहॉपर या टिड्डे के उदरीय खंड पर नर जनन अंग पाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, सरसाई किसका उपांग है? तो सरसाई जो है ये उदर का एक उपांग है या अपेंडेजेस या भाग है। अगला क्वेश्चन है कि किस कीट में अंडोपरक डंक में परिवर्तित हो जाता है? तो जो ओविपोजिटर है ये डंक में परिवर्तित हो जाता है मधुमक्खी में। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए।
सॉरी मधुमक्खी और बर्र दोनों में ये परिवर्तित हो जाता है। तो ऑप्शन सी इसका करेक्ट होगा, ए और बी दोनों। अगला क्वेश्चन है, कीट की आहार नली कितने भागों में विभाजित होती है? कीट की आहार नली कितने भागों में विभाजित होती है? तो ये तीन भागों में विभाजित होती है। अगला क्वेश्चन है, पेरिट्रॉपिक झिल्ली पाई जाती है। तो पेरिट्रॉपिक झिल्ली पाई जाती है मिडगट में, मध्य प्रणाली में। अगला क्वेश्चन है, एंटीना पाई जाती है। तो एंटीना जो है अग्र और पश्च प्रणाली में पाई जाती है। एंटीमा, एंटीना नहीं एंटीमा होगा। एंटीमा जो है फोर और हिंड गट में पाई जाती है। ये आहार नाल का भाग होता है एंटीमा, एंटीना नहीं है। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रणाली पश्च प्रणाली में कितने द्वार खुलती हैं, यानी mid gut open hind gut through. तो इसमें जो है कार्डियल वाल्व ऑप्शन होगा। जो मध्य प्रणाली और पश्च प्रणाली किसके द्वारा खुलती है? तो कार्डियल वाल्व के द्वारा खुलती है। अगला क्वेश्चन है, अग्र प्रणाली को यह भी कहा जाता है। तो अग्र प्रणाली को स्टोडियम कहा जाता है। स्टोमोडियम, स्टोडियम नहीं स्टोमोडियम कहा जाता है फोरगट को। अगला क्वेश्चन है, स्थलीय कीटों का मुख्य उत्सर्जी उत्पाद कौन सा है? तो ये हो जाएगा यूरिक एसिड। यूरिक अम्ल जो है स्थलीय कीटों का उत्सर्जी पदार्थ होता है। तो वीडियो अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करिएगा। अगला क्वेश्चन है, हीमोलिम्फ में पानी की मात्रा होती है। तो ये होती है 80 से 90 प्रतिशत। अगला क्वेश्चन है, हीमोलिम्फ दिल में किसके द्वारा प्रवेश करता है? तो इसका आंसर हो जाएगा तीनों, इनकरेट ऑस्टिया, एक्सकरेंट एक्सकरेट ऑस्टिया और एओर्टा और उपयुक्त सभी। तो ऑप्शन डी इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, इन्फरेंट न्यूरॉन को यह भी कहा जाता है। तो इन्फरेंट न्यूरॉन को कहा जाता है सेंसरी न्यूरॉन, संवेदी न्यूरॉन। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, कौन सा सबसे बड़ा मस्तिष्क कहलाता है? कौन सा सबसे बड़ा मस्तिष्क कहलाता है? तो जो प्रोटोसेब्रम होता है इसे सबसे बड़ा मस्तिष्क कहा जाता है। सबसे बड़ा मस्तिष्क कहा जाता है प्रोटोसेब्रम को। अगला क्वेश्चन है, एक्सॉन किसका भाग है? एक्सॉन किसका भाग है? तो ये न्यूरॉन का भाग होता है एक्सॉन। अगला क्वेश्चन है, मादा कीटों में कितने अंडाशय पाए जाते हैं? तो मादा कीटों में दो अंडाशय पाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा नर जनन तंत्र का भाग है? कौन सा नर जनन तंत्र का भाग है? तो वास डिफरेंस, वास इन्फ्रेंस और टेस्टिस, ये तीनों जो है नर जनन तंत्र के भाग होते हैं। ऑप्शन डी इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, एक ऐसी स्थिति जिसमें एक अंडे से कई संतानें उत्पन्न होती हैं कहलाता है। तो इसे कहा जाता है पॉलीएम्ब्रियोनी। जब एक अंडे से कई संतानें उत्पन्न होती हैं तो उसे कहा जाता है पॉलीएम्ब्रियोनी। अगला क्वेश्चन है, सामान्यतः कीट होते हैं। तो कीट एक लिंगी भी होते हैं और द्विलिंगी भी होते हैं। तो इसमें ऑप्शन सी करेक्ट होगा, ए और बी दोनों। अगला क्वेश्चन है, श्वास नली बाहरी ओपनिंग होती है। तो जो श्वास नली की बाहरी ओपनिंग है वो श्वास रंध्र स्पाइरेकल द्वारा होती है।
अगला क्वेश्चन है, ट्रैकिया की पतली शाखाओं को कहते हैं, तो इसे ट्रैकियोल कहा जाता है। ट्रैकिया की पतली शाखाओं को ट्रैकियोल कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, ट्रैकिया में एंटीमा के गोलाकार छल्लों का होना कहलाता है, तो इसे कहा जाता है टिनेडिया। इसका जो है ऑप्शन ए करेक्ट होगा, टिनेडिया। अगला क्वेश्चन है, प्यूपा की अवस्था किस प्रकार के कायांतरण में पाई जाती है? तो ये किस प्रकार की अवस्था है, प्यूपा की अवस्था किस प्रकार के कायांतरण में पाई जाती है? तो इसका आंसर हो जाएगा होलोमेटाबोला। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक कंपोडिफॉर्म लार्वा का उदाहरण है? तो कॉक्सिनेला का लार्वा कंपोडिफॉर्म लार्वा का उदाहरण है। अगला क्वेश्चन है, कैटरपिलर होते हैं, तो कैटरपिलर जो है पॉलीपोड लार्वा होते हैं। पॉलीपोड मतलब कई सारे पैर पाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, दो जोड़ी उदरीय पाद पाए जाते हैं, तो ये लूपर में पाए जाते हैं। इसके एब्डोमिनल सेगमेंट पर दो जोड़ी लेग पाए जाते हैं, तो वो लूपर में पाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, वैज्ञानिक नाम मुद्रित किया जाना चाहिए, तो ये इटैलिक अक्षरों में लिखना चाहिए, इटैलिक अक्षरों में जो तिरछी राइटिंग में लिखा जाता है, या फिर इसके नीचे हम लोग अंडरलाइन कर देते हैं। अगला क्वेश्चन है, जलीय कीटों के शिशु को कहते हैं, तो इसे कहा जाता है नायड। जलीय कीटों के शिशु को नायड कहा जाता है, जो निम्फ होते हैं एक्वाटिक इंसेक्ट के, इन्हें नायड कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, अरिस्टेट प्रकार की श्रृंगिका पाई जाती है, तो ये पाई जाती है घरेलू मक्खी में। अगला क्वेश्चन है, ऑर्डर डिप्टेरा के लार्वा को कहते हैं, तो इसे कहा जाता है मैगट। डिप्टेरा के लार्वा को मैगट कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है कि शलभ तितली किस गण के अंतर्गत आते हैं, तो इसे लेपिडोप्टेरा अंतर्गत आते हैं। जो तितली होती है और शलभ होते हैं, मोथ और बटरफ्लाई, ये लेपिडोप्टेरा के अंतर्गत आते हैं। अगला है, धान के टिड्डे का कुल है, तो एक्रीडिडी होता है। धान के टिड्डे का कुल एक्रीडिडी होता है। उसके बाद है, दीमक किस गण के अंतर्गत आता है, तो दीमक आइसोप्टेरा के अंतर्गत आता है। दीमक आइसोप्टेरा के अंतर्गत आता है। अगला क्वेश्चन है, किस गण को में चुभाने एवं चूसने वाले मुखांग पाए जाते हैं, तो हेमिप्टेरा में पाए जाते हैं। हेमिप्टेरा में चूसने एवं चुभाने वाले मुखांग पाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, टार्सस के अंतिम खंड को कहते हैं, तो टार्सस के अंतिम खंड को प्री टार्सस कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, धान में धान का गंधीवक किस कुल के अंतर्गत आता है, तो ये कोरडी के अंतर्गत आता है। कोरडी कुल है धान के गंधीवक का। अगला क्वेश्चन है, आर्थोपोड आर्थोपोड का शाब्दिक अर्थ है, तो आर्थोपोड मतलब होता है संयुक्त पैर, यानी आर्थो मतलब संयुक्त और पोड मतलब पैर। अगला क्वेश्चन है, माइट किस वर्ग के अंतर्गत आता है, तो माइट जो है अरेक्निडा वर्ग के अंतर्गत आता है। इसका जो क्लास है वो है अरेक्निडा। अगला क्वेश्चन है, कीटों में पैर पाए जाते हैं, तो कीटों में तीन जोड़ी पैर पाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, किस उदरीय खंड पर पंख पाए जाते हैं, तो मध्य एवं पश्च मीजो और मेटाथोरेक्स पर पंख पाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, संयुक्त नेत्र किसका उपांग है या भाग है? तो ये सिर का है, सिर में पाए जाते हैं नेत्र। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कोशाहीन परत है, यानी इसमें से कौन सा कोशाहीन परत है? तो इपीक्यूटिकल, एक्सोक्यूटिकल और इंडोक्यूटिकल। तो इसमें से कोशाहीन परत हो जाएगी तीनों, तीनों जो है नॉन लिविंग या फिर कोशाहीन नॉन सेलुलर परत होती हैं, ये तीनों क्यूटिकल के भाग होती हैं, तो ऑप्शन डी इसका करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है, क्यूटिकल की सबसे मोटी परत है, तो क्यूटिकल की सबसे मोटी परत होती है एंडोक्यूटिकल। अगला क्वेश्चन है, कीटों के शरीर के पृष्ठ तल पर पाया जाने वाला स्क्लेराइट को कहते हैं, तो इसे कहा जाता है टरगाइट। कीटों के पृष्ठ तल पर पाया जाने वाला, डोर्सल साइड पर पाया जाने वाला जो स्क्लेराइट है उसे टरगाइट कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, अधोमुखी सिर पाया जाता है, अधोमुखी सिर यानी हाइपोग्नेथस हेड पाया जाता है, तो ये टिड्डा में पाया जाता है, ग्रास हॉपर में। अगला क्वेश्चन है, किस स्क्लेराइट को कीट के सिर की पार्श्व दीवार कहते हैं? तो जीना को कहा जाता है पार्श्व दीवार, स्क्लेराइट की पार्श्व दीवार। अगला है, किस गण की गण में श्रृंगिका नहीं पाई जाती है? तो प्रोटूरा ऑर्डर में श्रृंगिका या एंटीनी नहीं पाई जाती है। अगला है, सूखाकार श्रृंगिका किसमें पाई जाती है? सीटेसियस टाइप, तो ये तिलचट्टा या कॉकरोच में पाई जाती है। अगला क्वेश्चन है, मधुमक्खी में किस प्रकार की श्रृंगिका पाई जाती है? तो जेनिकुलेट टाइप, कोनीदार पाई जाती है। अगला क्वेश्चन है, मैक्सिला को यह भी कहा जाता है, तो इसे निचला लोअर जा या निचला जबड़ा कहा जाता है मैक्सिला को। अगला क्वेश्चन है, कीटों कीटों में मैंडिबल की संख्या होती है, तो दो होती है, दो मैंडिबल्स पाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, तो ये जो है लास्ट क्वेश्चन था, तो इस वीडियो में इतना ही। बाकी अदर क्वेश्चंस आपको हमारे अदर वीडियोस में मिल जाएंगे, तो आप लोग चैनल पर जाकर जरूर देखिएगा। और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि हम आपको एग्रीकल्चर से संबंधित ऐसे ही वीडियोस प्रोवाइड कराते हैं।